संविक्तराशंग के संबंदों के बारे में चर्चा करेंगे संविक्तराशंग की रचना अंतराश्टे सांतियम सुरक्षा की स्तापना तथा युद्ध की विविशिका को रोकने के उद्देसे से की गई थी भारत की मूल निती युद विरोधियं सान्ती प्रेता की होने के कारण वै संस्ता का प्रारंबिक सदस्य बना और आज भी इसके अनेक संस्तानों अम समीतियों का सक्रिय सदस्य भारत सयुतरासंग का एक प्रारंबिक सदस्य भारत सयुतरासंग के 51 प्रारभिक सदस्यों में से एक है सन 1945 में यद्धपी भारत स्वतंतर नहीं था परंति दुत्ते विशुद के समय एक मित राष्ट होने कारण उसने सेंस फ्रांसिक्स को सम्मेलन में भाग लिया इस से तत्ते के बावजूद की सेंस फ्रांसिक्स को सम्मेलन ने भारत के प्रस्ताव को अधिक नहीं माना फिर भी भारत ने गोसना पंतर के अंतिम रूप का पूरी तरह समर्थन किया ऐसा करने के कुछ महत्पून कारण थे पहला गोसना पत्र का लक्षब 207 को आगने बढ़ाना था तथा एक दूसरे युद की व्यापक 20 का को रोकने के अत्रिक सान्ती के लिए लंबे समय में भोजन वस्तर मकान और शिक्षा की बुनोयादी आवसकताओं को प्राप्त करना था दूसरा जैसा कि जवाला नेरू ने संकेत किया कि भारत ने संविक्तराज संके साथ अपने को इसलिए संबंद किया क्योंकि यह राज संके अपेक्षा अधिक व्यापक व्यापक व्याच्छा था संविक्तराज गोषनपत्र राज संग के प्रतिग्या पत्र का संविधानिक सुद्रा हुआ रूप ही नहीं था अपिति इसको राज्यों की एक बहुत बड़ी संख्या का समर्थन भी प्राव था जिसमें संविक्तराज अमेरिका जिसने रास्ट संग में सामिल होने से इंकार कर दिया था इटली तथा जापान जिन्नों ने उसका बहिसकार किया था था सोवियत संग जिसे निसकासित कर दिया गया था भी सामिल थे तीसरे संविक्तराज संग के गोशना पत्र की लगबग स सही मुल्यानन के लिए सही समझ आओ सकते हैं। सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, एमम मानवे छेत्रों में अंतराष्टे सही योग को प्रस्तावित वे पुष्ट करना। इस प्रकार भारते सविधान में निति निर्देशक सिधानतो वाले अध्याय में भारत ने सही तराष्ट संग में अपनी प्रबल आस्ता को महत्मूनिस्तान दिया। इसी कारण भारत अपनी पहली अंतराष्टी समस्या कस्मीर का मामला समितराष्ट संग के समक्ष लेकर गया। समितराष्ट संग के विभिन अंगो में भारत की भूमिका। भारत संग्तराष्ट अंतराष्टे व्यापारायोग, संग्तराष्ट पर्यावरन कारेकरम, संग्तराष्ट नार्कोटिक ओस्तिय द्रवे के लिए पुने निर्वाचित्वा। न्यास परिशद में भारत की मैत्पूर्ण भूमिका रही। उसने उपनिवेसवाद विरोधी रुख अपना कर पराधीन देशों की सुदाद दिन्ता पर बल दिया। सन 1958 में पस्चमी अफरिका में जो निरक्षक मंदल बेजा गया। भारत उसका एक मैत्पूर्ण सदेश था। भारत यूनेस्को के संस्तापक सदेशियों में से एक है। इसके सभी सम्मेलनों में भारत ने सम्मलित होकर मैत्पूर्ण भूमिका निवाई है। अंतराष्टेय श्रम संगठन, खाद्यम किर्शी संगठन तथा विश्वास संगठन में भारत ने सक्रिय भूमिका निवाई है। विश्वास संगठन के कारेकरमों को भारत ने बड़ी तनमयता से लागू किया है। भारत में स्वास्त, गाउं की सफाई, परिवार, बेबाल का लिएड कारिक्रम इसी की प्रविना से चल रहे हैं। साइक्तराश्चंग बाल आपात कोस का प्रादेशी कारेले भी भारत में हैं। मार्च 1978 में नई दिल्ली में दुत्ती अंकटाड संबेलन आयुजित किया गया, अंतराश्चे पुर्णर हिन्यमाण और विकास बैंक का भार संस्तापक सदस्य है। इस्तापना के समय इसकी पूझी में भारत का पांचवा सबसे बड़ा इस्तान था। भारत को संविक्तराश्च माहसबा के 49 संस्तापन के समय इसकी पूझी में भारत का पांचवा सबसे बड़ा योगदान था। संचालन परिशत, संविक्तराश्च विश्व खाद्यकार करम, अंतर रास्तिय व्यापार कानून और संग्तराश्च आयोग, सांती इस्तापना आयोग, संग्ठन समीती और समुझी संग्ठन परिशत और अंतर सरकारी समुझी विज्यान आयोग की कार्य परिशत के लिए निर्वाचित क्या गया था। समीक राश्चंके विभिन अंगों में भारतियों परफियों के सवाये बड़ी महत्मूनें उल लेखनिया। सुरिमति विजयलख्षमी पंडित समीक राश्चंक महसाद के आठवी अधीवेशन के अध्यक्ष्तन निर्वाचितुई, डाक्टर रादा कृष्णनन और मौलाना अबूल कलामाजाल युनुसक्यों के प्रधान रह चुके हैं। श्री मतीर राज कुमारी अम्रित कोर विश्वाच संगठन की और डाक्टर वी आर सेन विश्व खाद्यम किर्शी संस्तान के प्रधान रह चुके हैं। श्राम अंतरास्ट्य श्रम संगठन के 33 अधिवेशन के और डाक्टर एज जे भावा उनिस सो पच्पन में अनुसक्ति के सान्ती में उपयोग के लिए गठित कमिशन के अध्धक्स रह सुक्या। डाक्टर चिंतामणी देशमुक अंतरास्टे मुद्राकोश के डाक्टर पी एन किरपाल यूनसको की कारेकारी मंडल के अध्धक्स रहें। मेजर जर्नल रिखी महा सचीव के सैनिक सलाकार जर्नल थिमया साइप्रस में और मेजर जर्नल गानी गाजा में इस्तापित करने के लिए समयुक्तर शेना के कमंडर के रूप में महत्पूर्ण भूमी का अध्धा कर चुके। डक्टर नगेंदर सिंग अंतराष्टे नयले के मुख नयदीश रहे चुके हैं और शिरी आरेस पाठक नयदीश पद पर काररत रहें। नयमूर्ती दलवीर बंडारी समयुक्तर शेना के महासबा में फिलिपिन्स की प्रतियासी को प्राप्त 58 मतों की तुन्ला में 122 मत प्राप्त करते हुए अप्रेल 2012 में अंतराष्टे नयले के नयदीश चुनेगे। नयले में उनका कारेकाल 2018 था। जस्टिस बंडारी नॉम्बर 2017 में दूसरी वाय नयदीश पद पर 2018 से 2027 तक 9 वर्ष के लिए पुने चुने गए। उन्हें सुरक्षा परिशद के सभी 15 सदस्यों और महासबा के 103 में से 183 सदस्यों का समर्थन मिला। श्री आर सिरी निवासन को मई 1990 में विश्वा संगठन के कारेकारी बोड का धक्स उना गया। महला और बालविकास विभाग की सची कुमारी मीरा सेट को जून 1990 में यूनेसको की कारेकारी बोड का पर्थम उपाधक्स नुप किया। चोदा नॉम्मर 1991 में को डाक्टर पी एस राव अंतराष्टे विदियायव के सदसे पुन्य निर्वास चित हुए। उन्हें अंतराष्टे समुद्रकानून न्याधिकरण के नयदीस के रूप में 1990 में से 2008 की अवधी के लिए फिर से चुना गया। नयम्यूर्थी पी एन भगवत्ती को 1990 में से 2002 की अवधी के लिए समुद्राष्ट मानवधिकार समिती में चुना गया। न्यूयर्थ में से अवधी के पूर इस्ताई प्रतिनिदी स्री प्रकास सागो 30 मार्च 1998 में के से अवधी के संबंद में अपना विशेष प्रतिनिदी निक्त किया। 2002 से चार तक की अवधी के लिए स्री वी के सुंगलू अंतराष्टे समुद्री सीमा संगठन के बाहिये लेखा परिक्षक चुनेगे। 3 मार्च 2006 को माहसचीव कोफी अनन ने भारत के विजय नाम ब्यार को अपना विशेष परामस दाता निक्त कर अंडर सेकेटरी जर्नल का दर्जा प्राप्त किया। ससी धरूर ने अवर सचीव जय सूचना के पदपर कारिये किया। नए माहसचीव बान की मून ने विजय नाम ब्यार को चीफ ओफ स्टाप नुक्त किया। 9 माई 2006 को भारत संक्तरास संग की नई मानव दिकार परिशद का सदस्य चुना गया। उसने एक सो एक्यान में मैंसे 171 देशों ने समर्थन दिया। इस परिशद में कुल 47 सदस्य है। दिसंबर 2011 में भारतिय राजदू तिलीप लाहड़ी को संक्तरास की नसलिय भेदवा उन्मूलन समित्य के अद्धक्सपद पर फिर से चुन लिया गया। उनका तीन वर्ष का कारेकाल 20 जनवरी 2012 से शुरुआ। लाहड़ी इससे पहले वर्ष 2008 में समित्य के अद्धक्सपद के लिए निर्वाच उत्यू थे। भारत जो की युनेस्को की कारेकारी बोर्ड में 1950 में इसके घठन के सदस्य से बिराया। को पुने पांच वर्ष के अद्धक्सपद के लिए पेरिस में 13 नॉम्बर 2013 को 37 युनेस्को महा सम्मेले में चुन लिया गया। मॉन्ट्रियल में 24 सितंबर से 4 अक्टूबर 2013 तक 38 असेमली बैठक के दोरान भारत को कांचिलिंग ओफ इंटरनेशनल सिविल एवियाशन ओर्णाइजेशन में पांच वर्ष के लिए चुन दिया गया। कमिशन ओन नॉर्कोर्टिस्क ड्रक्स C&D में 2014 से 17 के अब दीखे लिए HIV ADS UN ADS संबंदी साइट UN कारिक्रम के तैस समन्वे बोर्ड में अप्रेल में कमिशन ओन दे स्टेट ओफ वूमन और युनाइटेड नेशन एंटिन फोर जेंडर एक्वालिटी एंड दे एंपावर्मेंट ओवूमन में 2014 से 16 तो नॉम्बर 2013 में चुना गया। भारत को लंदन में 25 नॉम्बर से 4 दिसंबर 2013 तक आउजित इंटरनेशनलन मेरिटाइम औरनाइजेशन की कारेकारी परिषद देतु पुने चुन लिया गया। भारत के नियंत्रेम महलेका परिक्षक श्री ससीकान सर्मा को जुलाई 2014 से 6 वर्ष की आउदी के लिए सम्युक्तरास लेखा परिक्षक बोर्ड में चुन लिया गया। नॉम्बर 2013 में आउजित चुनाव में 124.62 मतोसी जीत प्राप्त हुई भारत की उम्मीदवार डाक्टर पूनम खेत्रपाल सिंग को 12 सितंबर 2013 को आउजित चुनाव में डवलू एचो दक्षनी पूरी वी एशा चेत्र के लिए चेत्रिय निजशक के रूप में मनोनित किया गया। भारत को वर्ष 2015-17 के कारेकाल के लिए मानिवा अधिकार आयोग के लिए पुने चुन लिया गया। अक्टूबर 2014 को संपन चुनाव में महासभा में एशिया प्रसांद समू में भारत को सबसे अधिक वोट मिले। भारत को 2015-17 के लिए रसायनिक अतियार निशेद संगठन की कारेकारी परिशत का सदसे चुन ले गया। इसके अत्रिक्तवी हजारो भारतिये वेग्यानिक डाक्टर तक्नीकी विश सदसे चुन की विबिन सिवाव में रहकर इसको सफल बनाने में महत्मून मिसनों में कारे रहते हैं।